हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मुझे पता है, मुझे उम्मीद भी है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं, है ना? क्योंकि अब आपको पता है कि आपके कमेंट्स चेक हो जाते हैं। अच्छा लगा देख के कि हाँ बच्चे ने रिस्पॉन्स किया, ठीक है। तो चलो बिना किसी देरी के फिर आज की क्लास स्टार्ट कर देते हैं। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजयता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं अपना चैप्टर। तो क्या कंटिन्यू कर रहे हैं भाई, हम बात कर रहे हैं पुष्पी पादपों के शरीर के बारे में, यानी कि उसकी एनाटॉमी के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक बहुत कुछ हमने इस चैप्टर में पढ़ लिया है। <clears throat> आज गला थोड़ा खराब है, <clears throat> ठीक है। बहुत सारा हमने अब तक देख लिया है, जड़ देखी, तना देखा, पत्तियां देखी, द्विबीज और एक बीज पत्री में, है ना, सब कुछ देख लिया है। अब लेकिन वहां पर एक और चीज आ गई थी भाई कि हमने बात करी थी द्वितीयक वृद्धि के बारे में, या संवहनी कैम्बियम जिसको बोलते हैं, कि भाई संवहनी कैम्बियम और द्वितीयक वृद्धि की बात करें तो ये क्या होता है। तो चलो देख लेते हैं। लेकिन भाई आज हम क्या पढ़ेंगे, तो आज हम यही पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा जानते हैं कि अगर मैं कहूँ कि पुष्पी पादपों का शरीर की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर द्वितीयक वृद्धि बोलो, ठीक है। अगर मैं द्वितीयक वृद्धि बोलती हूँ, ठीक, या फिर मैं क्या बोलूं, या फिर मैं यहाँ पर बोलती हूँ कि भाई संवहनी कैम्बियम, ठीक है, संवहनी कैम्बियम। अगर मैं ये दोनों चीजें लेकर आती हूँ तो ये क्या है, तो ये क्या है मैं ये पूछना चाहती हूँ। हाँ बताओ, किसको मालूम है, कौन मुझे जवाब दे सकता है? किसको मालूम है कि भाई अगर ये दोनों चीजों की बात हो रही है तो यहाँ क्या हम बात करने वाले हैं? बताएगा कोई? कैसे बताओगे? सारा दिमाग तो चैटिंग में है, है ना, सारा दिमाग तो चैटिंग में है, कैसे बताओगे? क्योंकि आप लोगों को ये जो बातें करनी होती हैं, तुमने खाना खाया नहीं खाया, तुमने पानी पिया नहीं पिया, कल क्यों नहीं आए थे, क्यों नहीं आई थी, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, है ना। इससे तो आप लोगों को ये NEET का क्वेश्चन बनेगा आप लोगों के, ठीक है, ये आपका एग्जाम का मेन क्वेश्चन बनेगा, पांच नंबर में आएगा भाई, तो छोड़ना थोड़ी है, है ना। सबको सबको पता होना चाहिए इसका जवाब, खाना क्यों नहीं खाया, कल क्लास में क्यों नहीं आए, क्या बातें हुई, क्यों नहीं हुई, जरूरी जानना, ये जरूरी नहीं है जानना, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ठीक है। चलो फिर अगर मैं कहूँ, हमने जो है पादप ऊतक की जब बात करी थी, ठीक, जब हमने पादप ऊतक के बारे में बात करी थी, ठीक है, यानी कि प्लांट टिश्यू के बारे में जब बात करी थी, तो हमने कहा था दो तरीके के होते हैं, एक विभज्योतक होता है, एक स्थायी होता है, है ना। एक क्या है, विभज्योतक, ठीक है, और दूसरा क्या था? स्थायी। ठीक है, दो चीजों के बारे में हमने बात करी थी, ठीक। अच्छा ठीक है, चलो मान लेते हैं यहाँ पे हमने दो चीजों के बारे में बात करी थी। फिर क्या देखा था कि विभज्योतक में क्या होता है, जो सेल डिवीजन होता है, यानी कि क्या होती है, कोशिका विभाजन की जो प्रोसेस होती है, यहाँ पर कोशिका विभाजन जो होता है यहाँ पर, वो क्या होता है, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है। कहाँ पर? जड़, जड़ और तने में, ठीक है, कहाँ पर? जड़ और तने में, ठीक है, इनमें होता रहता है। अब ये जो कोशिका विभाजन होता है ये होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, और एक ऐसे टाइम पीरियड पे आ जाता है जहां पर आके ये क्या हो जाता है, फुल स्टॉप लग जाता है इस पे, ये रुक जाता है। यही बात करी थी, ठीक है। तो जहां पर ये रुक जाता है वो जो कंडीशन होती है वो स्थायी कहलाती है, ठीक है, वो क्या कहलाती है, स्थायी ऊतक कहलाती है, ठीक है, मान लिया, ओके। अब क्या बोलना है कि भाई अगर हम बात करते हैं विभज्योतक की, तो किसमें ये हेल्प करता है, किसमें सहायता मिलती है, तो इसकी ये किसमें मदद करता है भाई, लंबाई बढ़ाने में पेड़ की, है ना, उसकी चौड़ाई बढ़ाने में हेल्प करता है, ठीक, यही होता है काम। कैसे, कैसे की बात करते हैं तो चलो एक बार देखते हैं। हम्म, हम्म, चलो अगर मैं पादप ऊतक की बात करती हूँ कि पादप ऊतक था, ठीक है, हमने कहा दो भागों में गया ये, ठीक है, एक तो गया आपका विभज्योतक, ठीक है, विभज्योतक, ठीक, और दूसरा किसमें गया, स्थायी में गया ये, ठीक है, दूसरा स्थायी में गया। फिर अगर मैंने बोला कि विभज्योतक क्या था, फिर तीन पार्ट में गया था विभज्योतक, ठीक है, कौन कौन से थे भाई, शीर्ष था, <clears throat> पहला था शीर्ष स्थ विभज्योतक ऊतक, दूसरा क्या था, अंतःविष्ट विभज्योतक ऊतक विष्ट, ठीक है, और तीसरा क्या था आपका, हम्म, पार्श्व, तीसरा क्या था, पार्श्व विभज्योतक ऊतक था, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीन चीजें आई थी, ठीक। तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर किसमें आया था, ये सरल और जटिल आ गया था स्थायी में, सरल और जटिल आ गया था यहाँ पर, ठीक है। तो फिर हमने क्या बात करी थी भाई कि यहाँ पर क्या है, लंबाई और चौड़ाई जो बढ़ेगी वो इसकी वजह से बढ़ेगी, ठीक है, लंबाई और चौड़ाई जो है इसकी वजह से बढ़ेगी, ठीक है। अगर अंतर्विष्ट की बात करते हैं तो ये क्या करता है, ये कोशिकाओं में क्या करता है, विभाजन के बाद, कोशिकाओं में विभाजन के बाद क्या करता है, नई शाखाओं का निर्माण करता है, नई शाखाओं का निर्माण, ठीक है। ये दोनों चीजें यहाँ होती हैं, ये इससे होता है, ये इससे होता है, ठीक। चलो जी, यहाँ पर निर्माण हो गया है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, कि यहाँ पर जितनी भी वृद्धि हुई है, जितनी भी ग्रोथ हुई है, यहाँ पर जितनी वृद्धि हुई है, ठीक है, ग्रोथ हुई है, वो क्या है, वो क्या है, ये है प्राथमिक वृद्धि। ये क्या कहलाई, प्राथमिक वृद्धि कहलाई, ठीक है, प्राथमिक वृद्धि, ठीक है। प्राथमिक वृद्धि कैसे भाई, ये कहलाई किसकी वजह से, विभ्यज्योतक ऊतक की वजह से, ठीक है। ये जो प्राथमिक वृद्धि हुई है कैसे हुई है, इस ऊतक की वजह से हुई है, विभ्यज्योतक की ऊतक की वजह से, ठीक है। इतनी बात यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। मतलब कि हम कह सकते हैं भाई इससे क्या हो रहा है, इससे लंबाई का क्या हो रहा है, हम्म क्या हो रहा है, लंबाई हो रही है इसकी वजह से, है ना। ये लंबाई का कारण है बेसिकली, जो विभ्यज्योतक ऊतक है, किसका कारण है, लंबाई का कारण है, ठीक है। चलो यहाँ पे हमको ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, द्वितीयक वृद्धि के बारे में बात कर रहे हैं। हम्म तो अगर मैं द्वितीयक वृद्धि के बारे में बात करती हूँ तो ये जो द्वितीयक वृद्धि है ये किसमें होती है, द्वितीयक ऊतक में होती है। किसमें होती है, द्वितीयक ऊतक में होती है ये, ठीक है। किसमें हुई, द्वितीयक ऊतक में होती है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि कब पता चलता है, अगर मैं कहूँ कि वृद्धि हुई है, कब पता चला आपको कि हाँ ये वृद्धि हुई है, कब पता चला, तो आप क्या जवाब दोगे मुझे बताओ। हम्म अरे भाई सिंपल सी चीज है, कब पता चलेगा, जब आप देखोगे कि जो पौधा है उसकी मोटाई में क्या है, अंतर आया है, ठीक है। जो पादप है, पादप की पादप की मोटाई में वृद्धि हुई है, मोटाई में वृद्धि हुई है, ठीक है, है ना। अब ये जो द्वितीयक वृद्धि हुई है, यहाँ पर है कि भाई सवाल आता है कि ये जो द्वितीयक वृद्धि है, यहाँ पर एक सवाल आता है कि इसमें कौन-कौन से ऊतक भाग लेते हैं, ठीक है, कौन-कौन से ऊतक इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। चलो फिर थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में, है ना। फिर हमने क्या देखा कि भाई जो विभ्यज्योतक ऊतक है इसमें क्या है, शीर्ष हिस्सा है, अंतर्विष्ट है, पार्श्व है, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों की बात करती हूँ तो हमने क्या बोला कि ये दोनों क्या करते हैं, प्राथमिक वृद्धि करते हैं, है ना। ये दोनों क्या कर रहे हैं, प्राथमिक वृद्धि कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं पार्श्व की बात करती हूँ, ये जो पार्श्व है ये क्या है, किसमें मिलेगा आपको, ये मिलेगा जड़ और तने में, है ना। जड़ व तने के पार्श्व भाग में, ठीक है। कहाँ मिलते हैं ये, जड़ और तने के पार्श्व भाग में ये पाए जाते हैं, ठीक है। जिसको हम क्या बोलते हैं, जहां पर ये क्या करते हैं, मोटाई में वृद्धि करते हैं, मोटाई में वृद्धि करते हैं, ठीक है, मोटाई में वृद्धि करते हैं, जिसको हम द्वितीयक वृद्धि कहते हैं, ठीक है। जिसको हमने क्या बोला, द्वितीयक वृद्धि कहते हैं इसको, ठीक है। इसको हमने क्या बोला, द्वितीयक वृद्धि बोला इसको, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर। और हमें किसके बारे में बात करनी है, हमें इसी के बारे में बात करनी है। अब यहाँ पर क्या होता है, कैम्बियम आता है एक शब्द, ठीक है। कैम्बियम के बारे में ऑलरेडी हम बहुत सारी बातें कर चुके हैं, हर एक डायग्राम में हमने कैम्बियम को देखा था। तो अगर मैं कैम्बियम की बात यहाँ पर करती हूँ तो ये किसमें मिलते हैं, हमने कहा था ये द्विबीजपत्री में मिलते हैं कैम्बियम, ठीक है। मान लेते हैं द्विबीजपत्री में। और ये भी क्या काम करते हैं भाई, ये भी पादप की जो क्या होता है, ये मोटाई बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। ये भी पादप की मोटाई बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक। चलो अगर हम द्वितीयक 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 वृद्धि की बात करते हैं तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि भाई ये क्या काम करती हैं, द्वितीयक वृद्धि मूल तथा तना, अरे बाप रे नना लिख रही हूं मैं, तना क्या करते हैं कि लंबाई में, मूल तथा तने की लंबाई में, लंबाई में क्या कर रहे हैं, शीर्षस्थ विभ्यज्योतक की सहायता से बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ क्या होता है कि भैया क्या कि मूल तथा तना जो होती है वो जो उनकी लंबाई होती है वो शीर्षस्थ विभ्यज्योतक की सहायता से बढ़ते हैं, ठीक है। तो इनको क्या बोला हमने, इनको बोला प्राथमिक वृद्धि बोला इसको हमने, ठीक है। ये सब क्या कहलाया, प्राथमिक वृद्धि कहलाया, प्राथमिक वृद्धि। ये सब वही लिख रही हूं मैं जो मैंने अभी आपको पीछे दो पेजेस पे समझाया है, ठीक है। पीछे दो पेजेस पे जो समझाया है वो यही लिख रही हूं मैं, ताकि समझ में आ जाए। हम्म ठीक है। अब यहाँ क्या होता है, जो अधिकांश क्या होते हैं, द्विबीज पत्री होते हैं, जो अधिकांश द्विबीजपत्री होते हैं, अधिकांश द्विबीजपत्री जो होते हैं इनमें क्या होता है, प्राथमिक वृद्धि, इनमें प्राथमिक वृद्धि के अतिरिक्त के अतिरिक्त उनकी मोटाई भी बढ़ती है। प्राथमिक वृद्धि तो होती है, ठीक है, प्राथमिक वृद्धि तो हुई यहाँ पर, उसके साथ साथ क्या हुआ, हम्म मोटाई, मोटाई भी बढ़ती है। क्या हो रहा है आज, मोटाई के साथ साथ मोटाई भी क्या है, बढ़ती है, ठीक है। अब ये जो यहाँ पर प्राथमिक वृद्धि तो हुई है, इस प्राथमिक वृद्धि के साथ क्या है, मोटाई भी बढ़ रही है। तो यहाँ पर ये जो मोटाई बढ़ रही है इसको क्या बोला हमने, द्वितीयक वृद्धि बोला, सेकेंडरी ग्रोथ, द्वितीयक वृद्धि यानी कि सेकेंडरी ग्रोथ का भी यहाँ पर काम हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या, यहाँ पर एक बीजपत्री मूल की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, एक बीजपत्री मूल तथा जो तना है उसमें ये नहीं होता है। ये किसमें नहीं होता है, ये एक बीज पत्री मूल तथा तने में नहीं होती है, नहीं होती है। क्या नहीं होती है ये, ठीक है, द्वितीयक वृद्धि की बात कर रहे हैं कि ये एक बीजपत्री मूल तथा तने में नहीं होती है, ठीक है, ये इसमें नहीं होती है, ठीक, ये सिर्फ द्विबीजपत्री में होती है, द्विबीजपत्री में होती है। इस चीज का खासकर आपको यहाँ पर ख्याल रखना है। अब अगर हम जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं एग्जाम्पल को समझाने के लिए, तो भाई जिम्नोस्पर्म का जो तना और मूल होता है, अगर हम किसकी, जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं, जिम्नोस्पर्म की बात कर रहे हैं, तो इसका क्या, इसका तना तथा जो मूल है उसमें क्या है, द्वितीयक वृद्धि होती है, ठीक है, इन दोनों में होती है ये, ठीक है, जिम्नोस्पर्म के तना और मूल दोनों में क्या होती है, द्वितीयक वृद्धि होती है। समझ गए? इतनी बात सबको समझ में आ गई तो फटाफट से थम्स अप दिखा दो, ये बतियाओ मत इतना, दिखा दो थम्स अप भाई, हम्म, जल्दी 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 जल्दी। मेरे को समझ में नहीं आता, मतलब आप लोग कितनी बातें करते हो यार, कितनी बातें हैं, थोड़ा सा पढ़ने आते हो तो पढ़ाई पे ध्यान दे लिया करो। हम्म, अगर मैं कल के कमेंट्स की बात करती हूँ तो हाँ, मुझे कुछ बच्चे दिखाई दिए जिन्होंने बोला कि हाँ मैम आप सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, लेकिन वाकई सारे के सारे क्या है, चैटिंग में लगे लगे, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है कि क्लास में क्या चल रहा है। हाँ, मैं भी आती हूँ, मैं भी देखती रहती हूँ कि हाँ क्या बातें कर रहे हो, क्या बातें कर रहे हो, क्या बातें कर रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो ये तो हमारे इसके बारे में हो गया है, ठीक है। अब अगर मैं कहूँ कि जो ऊतक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं, ठीक है, जो ऊतक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, कहाँ लिखें, कहाँ लिखें, कहाँ लिखें, चलो यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, भाग लेते हैं, लेते हैं। कौन? जो ऊतक, ताकि आपको समझ में आ जाए द्वितीयक वृद्धि में क्या करते हैं, भाग लेते हैं, वो कौन कौन से हैं? देखो दूसरे कलर से लिख देती हूँ, है ना। पार्श्वीय मेरिस्टेम, पार्श्वीय, पार्श्व, पार्श्वीय मेरिस्टेम, ठीक है, पार्श्वीय मेरिस्टेम हो गया है, संवहन कैम्बियम हो गया है, संवहन कैम्बियम, है ना, संवहन कैम्बियम हो गया है। फिर क्या है, कॉर्क कैम्बियम आ गया है, कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें किसमें आ गई हैं कि भाई ये हैं वन टू और थ्री, ये तीनों के तीनों किसमें भाग लेते हैं, ये तीनों के तीनों तक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं। चलो एक काम करते हैं, ये समझने से पहले थोड़ा सा समझते हैं कैम्बियम के बारे में, ठीक है। हमारे पास यहाँ कैम्बियम आ गया है, ठीक है। कैम्बियम किसमें मिलता है हमको? कैम्बियम हमको मिलता है भाई, हमने बात करी थी जड़ में भी होता है और तने में भी होता है, ठीक है, दोनों चीजें में होता है, ठीक है, ठीक है जी, मान लेते हैं जड़ में भी है और तने में भी है, ठीक, चलो ओके। अब यहाँ पर ये कैम्बियम क्या काम करता है, यहाँ पर ये क्या काम करता है, हम्म, ये कैम्बियम यहाँ पे क्या काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। हमने ऑलरेडी बात करी थी कि ये भी क्या काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का करता है काम, यानी कि क्या काम कर रहा है, मोटाई बढ़ा रहा है, ठीक है, मोटाई बढ़ा रहा है इसका मतलब। अब अगर मैं बोलूं ये जो कैम्बियम है इसकी कंडीशन के हिसाब से, यानी कि अगर मैं इसकी स्थिति के हिसाब से बात करती हूँ कि किसी पादप में ये इसकी कंडीशन क्या है, कौन सी स्थिति पे ये मौजूद है, कौन सी जगह मौजूद है, तो ये दो प्रकार का होगा, ठीक है। कौन सा होगा दो प्रकार, चलो देख लेते हैं। ये जो कैम्बियम है ये दो प्रकार का होगा, ठीक है, किसके हिसाब से, स्थिति के हिसाब से या स्थिति के अनुसार। कैसा कि भाई कौन सी स्थिति, जड़ और तने की बात हो रही है, कौन सी स्थिति, जड़ और तने की बात हो रही है, इनके हिसाब से कि इनकी स्थिति क्या है, तो ये दो प्रकार का है, ठीक। कौन से दो प्रकार हैं देख लो, कौन से दो प्रकार हैं भाई, संवहन कैम्बियम, संवहन कैम्बियम, कैम्बियम, ठीक है, संवहन कैम्बियम जिसको हम क्या बोलते हैं, Vascular cambium बोलते हैं इसको। क्या बोला हमने इसको, Vascular cambium. दूसरा क्या है हमारे पास, कॉर्क, ठीक है, कॉर्क कैम्बियम, दूसरा क्या है? कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। अब अगर चलो जगह है, मुझे लगा कि पेज बढ़ाना पड़ेगा। अब अगर मैं इस Vascular cambium के बारे में बात करती हूँ तो ये हमें कहाँ मिलता है? जड़ और तने में मिलता है। किसमें मिला ये हमको? जड़ और तने में मिलता है ये हमको, ठीक है। कहाँ मिलता है? जड़ और तने में। फिर अगर मैं कॉर्क कैम्बियम की बात करती हूँ तो भाई ये भी हमको जड़ और तने में मिलता है, दोनों ही चीजें, ठीक है। दोनों ही चीजें किसमें मिल रहा है हमको? जड़ और तने में मिल रहा है। थोड़ा सा समझ लेते हैं। चलो अब जब कैम्बियम में जड़ और तने की बात कर रहे हैं तो चलो थोड़ा सा डायग्राम बनाते हैं और समझते हैं इसको कि भाई संवहन ऊतक तंत्र जो होता है उसमें हमें पता है संवहन कैम्बियम होता है। हम्म, इस तरीके से ये रहा। इसमें क्या होता है? जाइलम और फ्लोएम होता है इसमें, ठीक है। संवहन ऊतक तंत्र में क्या है भाई? संवहन कैम्बियम पाया जाता है, ठीक। यहाँ क्या है? जाइलम, यहाँ क्या है? रुको, यहाँ पे क्या है आपका? फ्लोएम, यहाँ क्या है? जाइलम, ठीक है। अब द्वितीयक द्विबीजपत्री की यहाँ पे जब बात हो रही है तो यहाँ पर कैम्बियम तो द्विबीजपत्री में होता है ना, एक बीज में तो नहीं होता। तो इसका मतलब यहाँ पर कैम्बियम बीच में आ गया है, लो जी ऐसे करके, ठीक है, कैम्बियम आ गया है। तो ये जो कैम्बियम है ये क्या है? संवहन कैम्बियम कहलाएगा। ये ये क्या है? संवहन कैम्बियम, संवहन कैम्बियम, ठीक है, ओके। चलो ठीक है जी, ये समझ गए हम। लेकिन अगर हम किसकी बात करते हैं अब? कॉर्क कैम्बियम की बात करते हैं। तो देखो कॉर्क कैम्बियम कैसे समझोगे कि हमको मालूम है कि एक ये क्या है, बाह्य त्वचीय है ना, बाह्य त्वचीय, ठीक है, ये बाह्य त्वचीय है ऊतक तंत्र। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ये पैरेन्काइमा की सेल्स हो गई, ये लो पैरेन्काइमा की हो गई है, ये पैरेन्काइमा हो गया है। ये क्या है आपका, एक परतीय, क्या है एक परतीय, बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है। इसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे, लो जी ये आपका क्या आ गया, कॉलन काइमा आ गया है। यहाँ पर क्या आ गया आपका, तीसरी लेयर जो आ गई स्क्लेरेन्काइमा आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से चारों परत एक एक करके ऐसे होती है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर ये जो तीनों मिलके बना रही है ना, ये तीनों, ये तीनों मिलके जो बना रही हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, जल्दी बताओ, कॉर्टेक्स।
हमने क्या बोला? कॉर्टेक्स बोला। और यहाँ पर अगर कहीं बीच में, यहाँ पर इस तरीके से क्या है, कैम्बियम मौजूद है कहीं भी, अगर बीच में कहीं भी मौजूद है ना इस तरीके से, इस कॉर्टेक्स में इस तरीके से कैम्बियम मौजूद है, तो ये क्या कहलाएगा आपका? ये कहलाएगा भाई कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम। क्या कहलाया ये? कॉर्क कैम्बियम कहलाया। ठीक है, क्लियर इतनी बात? बताओ जल्दी से, सबको समझ में आ गई है कि यहाँ पर ये संवहन कैम्बियम और कॉर्क कैम्बियम क्यों है? क्योंकि भाई कॉर्टेक्स के अंदर ये जो कैम्बियम पाया जा रहा है वो क्या कहलाएगा? कॉर्क कैम्बियम कहलाएगा। इस चीज को ध्यान में रखना है, बातों में ही वक्त जाया नहीं करना है। बार बार बोलती हूँ, एग्जाम्स आने वाले हैं, सिलेबस पूरा कर लो, ठीक है, बाकी आपकी मर्जी है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है संवहनी कैम्बियम। ठीक है, संवहनी कैम्बियम के बारे में जब हम बात करते हैं तो संवहनी कैम्बियम के बारे में क्या बात करेंगे? किसको मालूम है कि संवहनी कैम्बियम क्या है, क्या चीज चल रही है, क्या कहानी चल रही है, क्या स्टोरी चल रही है, किसी को मतलब ही नहीं है, <laughs> है ना, सब बातों में मगन है। चलो, तो कैम्बियम, अगर हम संवहन कैम्बियम के बारे में बात कर रहे हैं तो भाई हमें पता होना चाहिए ये कहाँ होते हैं। जो जड़ होती है, जो तना होता है, किसमें? जो जड़ है, ठीक है, जड़ व तना जो है, ठीक है, इसके किसमें होता है? संवहन, संवहन बंडल के मध्य में, ठीक है। वहां क्या करता है ये? वहां पर द्वितीयक वृद्धि करता है। यहां पर क्या करता है ये? द्वितीयक वृद्धि करता है ये, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये जो संवहन क्या है, ये संवहन कैम्बियम जो है, जो कैम्बियम है, ये भी क्या करता है, ये वृद्धि का काम करता है, यानी ये मोटाई बढ़ाने में मदद करता है एक पेड़ की। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या बात करी थी, अगर मैं आपको एग्जाम्पल बना के समझाऊं, ठीक है, एक संवहन का, संवहन, हाँ आजा लो, ये इस तरीके से होता है, ठीक है। इसके अंदर हमने क्या बोला, इसके अंदर जाइलम फ्लोएम मौजूद है, ठीक है, इस तरीके से ये रहे जाइलम फ्लोएम, ठीक है। इसके अंदर क्या बोला हमने, इसके अंदर कैम्बियम है, ठीक है, क्योंकि हम द्विबीजपत्रियों की बात कर रहे हैं। इसके अंदर क्या है, जाइलम फ्लोएम मौजूद है, ठीक है, इसके अंदर क्या है, जाइलम फ्लोएम मौजूद है। चलो ठीक है, हम वो भी मान लेते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि जाइलम कहाँ है, अंदर की तरफ है। हाँ पहले ये देख लो, ये रहे जाइलम, ये रहे phloem, xylem phloem, xylem phloem, ठीक है। लो जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम हो गए। अब यहाँ अगर मैं इस एक को बाहर लेकर आती हूँ, ठीक है, इस एक को बाहर लेकर आती हूँ जाइलम फ्लोएम को, तो ये कुछ इस तरीके से होगा, देखो ऐसे होगा। हम्म, और हमने क्या बोला है कि जाइलम फ्लोएम कैसा है कि ये रहा आपका फ्लोएम, ये रहा जाइलम, मतलब ये जाइलम का है अंदर की तरफ और फ्लोएम का है बाहर की तरफ, ठीक है। इन दोनों के बीच में क्या है, इस तरीके से ये इन दोनों के बीच में क्या है, ये कैम्बियम, ठीक है, ये रहा आपका कैम्बियम, ठीक, ये रहा कैम्बियम। अब भाई ये जो कैम्बियम है ये क्या करेगा, अंदर ही अंदर वृद्धि करता है, ग्रोथ करता है, ठीक। ये जो कैम्बियम है अंदर ही अंदर यहाँ भी वृद्धि करेगा, इस तरीके से ये अपने आप को बढ़ा लेगा, वृद्धि कर ली इसने, और यहाँ भी वृद्धि करेगा, दोनों तरफ वृद्धि करेगा। अब यहाँ क्या है, यहाँ फ्लोएम है, यहाँ जाइलम है। अब यहाँ फ्लोएम की तरफ जो वृद्धि हुई वो क्या कहलाएगी, यहाँ फ्लोएम की तरफ जो वृद्धि होगी वो कहलाएगी द्वितीयक, द्वितीयक फ्लोएम कहलाएगा ये, ठीक है, यहाँ जो वृद्धि होगी, ठीक है। और जो यहाँ वृद्धि होगी वो क्या कहलाएगी, द्वितीयक, द्वितीयक क्या, जाइलम, ठीक है, द्वितीयक जाइलम कहलाएगी यहाँ पर, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या होता है भाई, यहाँ पर सबसे पहले, यहाँ पर सबसे पहले क्या बनता है, फ्लोएम बनता है, ठीक। सबसे पहले क्या बना, फ्लोएम बना, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो पहला फ्लोएम बनेगा ये क्या कहलाएगा, पहला फ्लोएम क्या कहलाएगा, प्राथमिक फ्लोएम कहलाएगा ये, ठीक है। पहला जो बनेगा वो प्राथमिक फ्लोएम कहलाएगा, और जो पहला जाइलम बनेगा वो क्या कहलाएगा, प्राथमिक जाइलम कहलाएगा, ठीक है। ये हमने क्या देखा है, इसका अनुप्रस्थ काट है ये, ये क्या है, अनुप्रस्थ काट देख रहे हैं हम, ठीक है। इस अनुप्रस्थ काट में इस तरीके से चीजें मौजूद होती हैं। हम एक को बाहर लेकर आके जाइलम फ्लोएम को, तो यहाँ पर जो पहला फ्लोएम बना वो प्राथमिक फ्लोएम, और जो पहला जाइलम बना वो प्राथमिक जाइलम बना, ठीक है। लेकिन वृद्धि यहाँ जो कैम्बियम ये है, ये जो ऊपर वृद्धि करेगा वो द्वितीयक फ्लोएम कहलाएगी, जो नीचे वृद्धि करेगा वो द्वितीयक जाइलम कहलाएगी, ठीक है। चलो अब यहाँ पर क्या है, जब बात हम कैम्बियम की कर रहे हैं, ठीक है, हमारा जो कैम्बियम है, कौन सा कलर उठाएं, डार्क ग्रीन उठाते हैं। तो कैम्बियम क्या है, हमने बोला कैम्बियम क्या करता है, द्वितीयक वृद्धि करता है। कैम्बियम क्या करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। लेकिन सवाल आता है भाई कैसे, ठीक है, सवाल आता है कैसे, तो यहाँ पर जवाब ये है कि यहाँ जो विभाजन हो रहा है, इस विभाजन से जो क्षेत्र बन रहा है, ठीक है, इस विभाजन से जो क्षेत्र बन रहा है, चाहे वो द्वितीयक फ्लोएम हो, ठीक है, जो बाहर की तरफ जा रहा है, और चाहे द्वितीयक जाइलम हो जो अंदर की तरफ आ रहा है, ठीक है, जो अंदर मतलब इस तरफ, ये अंदर है ना जाइलम, फ्लोएम बाहर है, तो भाई फ्लोएम क्या है, ये जो वृद्धि कर रहा है बाहर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, और जो द्वितीयक जाइलम है ये अंदर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये बाहर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, ये अंदर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर ये कोशिकाएं धीरे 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 यहाँ तक पहुंच जाएंगी और ये जो फ्लोएम है वो और आगे पहुंचेगा। ये कोशिकाएं धीरे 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 यहाँ तक पहुंचेंगी, ये जाइलम और इस तरफ पहुंचेगा, यानी कि इसकी क्या है, मोटाई बढ़ रही है। ये फ्लोएम और आगे पहुंच जाएगा एक टाइम के बाद यहाँ तक, जाइलम यहाँ तक। तो देखो अगर ये यहाँ से यहाँ पहुंचा है, इस, ये यहाँ से यहाँ पहुंचा है, इसका मतलब इनमें मोटाई की वृद्धि हुई है, मोटाई बढ़ी है इनमें, है ना। इतनी चीज सबको क्लियर हो गई है ना, सबको क्लियर हो गई कि संवहनी कैम्बियम में क्या हो रहा है, क्या काम हो रहा है और द्वितीयक वृद्धि कैसे हो रही है। हम्म, चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, तो हम अगर यहाँ पे क्या बोला हमने भाई, हमने बोला मेरिस्टेमी सतह जो संवहन ऊतक, हमने बोला मेरिस्टेमी सतह, ठीक है, जो संवहन ऊतक कौन कौन से, जाइलम और फ्लोएम को काटती है, को काटती है, ठीक है, उसे संवहन कैम्बियम कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, सतह को संवहन कैम्बियम कहते हैं, संवहन कैम्बियम, ठीक है। कैसे कि भाई देखो संवहन कैम्बियम यानी कि वो मेरिस्टेमी सतह जो फ्लोएम और जाइलम को एक दूसरे से अलग कर रही है, काट रही है। कैसे काट रही है, ये देखो, ये रहा, ठीक है, ये रहा आपका फ्लोएम, ये रहा जाइलम, ये क्या है, सतह जो काट रही है यानी कि कैम्बियम, ठीक है, ये क्या है, कैम्बियम है ये, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको? हम्म, चलो अब जो शैशव तने होते हैं यानी कि जो बच्चे होते हैं, ठीक है, जो नए नए बने होते हैं, उन्हें क्या बोलेंगे हम, शैशव बोलेंगे। जो शैशव क्या है, तने में होते हैं, यह है जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, वे बीच एकल सतह, एकल सतह के रूप में खंडों में होती है, के रूप में खंडों में होती है, खंडों में होती है, ठीक है। बाद में एक संपूर्ण छल्ले का रूप ले लेती है। बाद में ये क्या करेगी, एक संपूर्ण छल्ले का रूप, ठीक है, बाद में एक संपूर्ण छल्ले का रूप ये ले लेती है, ठीक है, यानी कि ये छल्ला बनाती है, ठीक है। तो दो चीजें यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, है ना, और बात करते हैं भाई कि ठीक है, हमने यहाँ छल्ले का रूप ले लेती है, हमने ये बात कर ली। अब देखते हैं कैम्बियम छल्ले का बनना कि भाई बनेगा कैसे। तो हम यहाँ बोलेंगे जो द्विबीजपत्री होते हैं, जो द्विबीज पत्री क्या होते हैं, तने में, तने में प्राथमिक जाइलम व फ्लोएम के बीच में स्थित जो कैम्बियम है, के बीच स्थित कैम्बियम अंतः पूलीय कैम्बियम है, कैम्बियम, ठीक है, है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अगर मध्यांश की बात करते हैं, हम्म, यहाँ पर अगर मध्यांश की बात करते हैं यानी कि बीच में, तो मध्यांश किरणों की कोशिकाएं, मध्यांश किरणों की कोशिकाएं, चलो अच्छा छोड़ो, ये छोड़ो, इस लाइन को छोड़ो, इस लाइन को रहने दो, ठीक है। इसके बदले यहाँ पर ये आप समझो कि यहाँ पर जो क्या है, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है कि जो मेरिस्टी, मेरिस, मेरिस्टेमी, जो ये जो मेरिस्टेमी यानी कि क्या विभज्य हैं, वो क्या करती हैं, एक अंतरापूलीय बनाती हैं, अंतरापूलीय को बनाती हैं या बनाता है, ठीक है। इस प्रकार कैम्बियम में, इस प्रकार क्या होता है, कैम्बियम में, कैम्बियम में एक अखंड छल्ला बन जाता है। अब ये जो मैं यहाँ लिख रही हूँ ना, चलो इसको थोड़ा सा समझा देती हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा सा समझा देती हूँ। हम्म, कैसे समझाती हूँ, चलो एक डायग्राम से समझाते हैं। चलो यहाँ पर ये जो कैम्बियम छल्ले का बनना है ना, तो यहाँ पर क्या है, ये दो तरह का होता है, हमने बात करी अभी, ठीक है। पहला क्या है आपका अंतः पुलीय छल्ला, ठीक है, अंतःपुलीय छल्ला पहला हो गया है। दूसरा क्या है? अंतरापुलीय छल्ला। देखो दोनों चीजों में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, एक है अंतःपुलीय, एक है अंतरापुलीय, दोनों चीजों में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर जब हम बात किसकी कर रहे हैं, अंतःपुलीय की कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, वृद्धि होती है। जब और ज्यादा वृद्धि होती है, बहुत ज्यादा वृद्धि होती है, जब वृद्धि होती है यहाँ पर, ठीक है, वृद्धि होती है, ठीक है, जब यहाँ बहुत ज्यादा, ठीक है, बहुत ज्यादा, एक होता है वृद्धि होना, एक होता है बहुत ज्यादा। जब यहाँ पे वृद्धि हो रही है, हो रही हो रही है, और उसके बाद जब और ज्यादा वृद्धि हो रही है, तो ये जो अंतःपुलीय छल्ला होता है ये किसमें बदल जाता है, ये बदल जाता है इसमें, ठीक है, अंतरापुलीय छल्ला में बदल जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्रिया क्या है भाई कि जो कैम्बियम छल्ला है यहाँ पर सक्रिय हो जाता है। यहाँ पे लिख देती हूँ कि जो कैम्बियम छल्ला है, जो कैम्बियम छल्ला है वो क्या हो गया है, सक्रिय हो जाता है, सक्रिय हो जाता है, और बाहर तथा भीतर दोनों की ओर क्या करता है, नई कोशिकाएं बनाता है। सक्रिय होकर क्या करेगा, सक्रिय होकर बाहर भी बनाएगा कोशिका और अंदर भी बनाएगा, दोनों तरफ क्या कर रहा है, कोशिका बना रहा है, ये कोशिका बनाता है, ठीक है। जो कहाँ बढ़ती है, जो पित्त की ओर बढ़ती हैं, जो कहाँ, ये जो कहाँ बढ़ रही है, पित्त की ओर बढ़ती है, ठीक है। ये परिपक्व होने पर क्या करते हैं, जब ये परिपक्व हो जाते हैं तो द्वितीयक जाइलम बनाती हैं, ठीक है। क्या करती है, परिपक्व, क्या कर रही है ये, परिपक्व होने पर क्या करती है ये, द्वितीयक, द्वितीयक क्या बना रही है, जाइलम बना रही है, ठीक है। और जो बाहर की ओर जाती हैं, ठीक है, जो ये तो अंदर वाला हो गया, ठीक है, और जो बाहर की ओर जाती हैं, हम बाहर की बात करते हैं, वो बनाती हैं द्वितीयक, क्या बना रही हैं, फ्लोएम, ठीक है। तो अंदर की ओर जो परिपक्व यानी मैच्योर होने पे बनाया द्वितीयक जाइलम, और बाहर की ओर क्या बनाया, द्वितीयक फ्लोएम बनाया, ठीक है। तो ये सब संवहनी छल्ले की बात चल रही है अभी। अब जो कैम्बियम जो प्राय अंदर की ओर होता है, ठीक है, वो अधिक सक्रिय होता है। ये जो अंदर वाला है ये क्या है, अधिक सक्रिय होता है, ये अधिक सक्रिय होता है, ठीक है, जबकि जो बाहर वाला होता है वो इतना नहीं होता है, ठीक है, ज्यादा नहीं होता है, ये ज्यादा नहीं होता है, सक्रिय ज्यादा नहीं होता है ये, ठीक है। तो इसके रिजल्ट से क्या हो रहा है, इसके रिजल्ट की वजह से कि भाई ये बाहर वाला ज्यादा सक्रिय हो रहा है और अंदर वाला आ, नहीं, अंदर वाला जो है ज्यादा सक्रिय हो रहा है और जो बाहर वाला है वो कम सक्रिय हो रहा है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, तो इसके परिणाम स्वरूप, तो इसके परिणाम स्वरूप जो द्वितीयक जाइलम है, यानी कि ये जो द्वितीयक जाइलम है इसके परिणाम स्वरूप ये ज्यादा बढ़ जाता है, ये ज्यादा बनता है, ठीक है, क्योंकि ये ज्यादा बढ़ रहा है और ये कम बनता है, ठीक है, ये कम बनता है। अब जो क्या है, अब जो यहाँ पर द्वितीयक फ्लोएम है, ठीक है, द्वितीयक फ्लोएम ये रहा, द्वितीयक फ्लोएम शीघ्र ही एक सघन पिंड में क्या होता है, यहाँ पर बदल जाता है। फिर जो प्राथमिक और द्वितीयक फ्लोएम है, ठीक है, जो प्राथमिक और द्वितीयक फ्लोएम है वो धीरे धीरे क्या होते हैं, नीचे दब जाते हैं, क्योंकि जो द्वितीयक जाइलम ये जो क्या हो गया, बड़ा रूप ले लेता है, इसी वजह से इसको ये दबा देता है, ठीक है, ये इसकी कैम्बियम छल्ले की क्रिया है, ठीक। और इसी के साथ आज की क्लास यहीं पे खत्म भी हो जाती है। उम्मीद करती हूँ कि समझ में आया होगा। हम्म, नहीं समझ में आया होगा तो मार लगेगी, वर्चुअल मार, वैसे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। बोला मैम आप तो इतनी दूर बैठी हो, कहाँ ही मारोगी, हैं। चलो कोई बात नहीं, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। उम्मीद करती हूँ समझ में आया होगा। जाने से पहले बता के जाना कि क्लास में कितना मजा आया, ठीक है, और कोशिश करो कि पढ़ाई में ज्यादा ध्यान लगाओ, ठीक है। चलो फिर बाय बाय।